कि बिस्मिल्ला इच्वामार रहीम वेलकम तो अबर यूटूब चैनल आज की वीडियो अजय है वो उन स्टूरेंट्स के लिए जिनके अफसी प्री मेडिकल में जो नंबर है वो 85% से लेके 75% के दर्मियान है ये वीडियो उन स्टूरेंट्स के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशल है ठीक है उन से रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो को फुल देखें ऐसे स्टूरेंट्स जिनके मार्क्स जो है वो 85% से बिलोव है उनका अगर वो फाइनेशियल इस दीवीएम डीफॉर्मसी डीवीडी एचेंडी एम लडी एम आईटी ये ओप्शन्स बचती है एसे स्टूरेंट्स जिनके मार्क्स जो है वो 85% से काम है उनका किसी भी गौवर्मन्ट उनिवस्टी में डीवीएम में भी अड्मिशन जो है वो बहुत ज्यादा मुश्किल ह 85% से एट लिस्ट मार्क्स जो है वो ज्यादा होने चाहिए किसी भी गौवर्मन्ट उनिवस्टी में डीवीएम में सीट कनफर्म होने के लिए तो पन्जाब में जो है डीवीम जो है प्राइवेंट यूविश्टी वेल ओन्वन यूविश्टी है रीफा यूविश्टी वो फिर करवाती है या भी डेरा इसमे इल खान में जो है वोमश्टी है वो करवाती है SS students के लिए हम recommend करेंगे कि वो DVM जो है अगर वो private university में करना चाहरे है तो रिफा में admission लें DPT करें D-formacy करें H&D करें या अपने marks वो improve करें अगर आप अपने marks वो improve नहीं करना चाहरे है तो medical program में आपके पास यही fields बचती है जिनमें सबसे उपर सबसे ज़्यादा prefer करने वाली जो field होती है वो लोग DVM को prefer करते हैं ठीक है MBBS की merit list लगने से पहले यूवास, CEUAS ये अपनी merit list लगा देते हैं इनके admissions जो होते हैं close हो जुके होते हैं MBBS से पहले तो government universities, US और CEUAS इनका merit भी जोते हैं 90% से जो है above merit बनेगा इनका भी तो DVM private करने के लिए रीफा best university है DPD भी offer करवा रही है रीफा यूणिवस्टी डीफार्मेसी भी करवा रही है HND भी करवा रही है food sciences and technology भी करवा रही है MLT, MIT ये सारे programs जो हैं अब ओफर करवा रही है और रीफा यूणिवस्टी में admissions जो हैं वो open होए है रीफा यूणिवस्टी में admissions के लिए apply करने के लिए आपने साबसे पहले apply now पे click कर लेने इधर आके आपने sign up कर लेने अपना पर अबरट पहले आपने आपए यूणीवस्टी में ऊपने में पहले आपी राप पहले बचे feito बताता intrinsic साइन अप करने के बाद आपने अपना जो कमूट है उसे लोगिन कर लेना है इसके बाद आपने अपने अब्ले क्लिक करने सबसे पहले आपने केंपस टूर करना है आप कौन से कंपस में एंडीशन लेना चाहा हा हे हैं लोहर एंडर कैंपस लेवल अफस यह यह है यह डॉक्टरल जो है इसमें आपने प्लाइज नहीं करना आपने अपने अप्लाइज प्रोग्राम करना यह पीएशडी प्रोग्राम है ठीक है अपने प्रेफरेंस देदेनी डॉक्टरल फार्मेसी डीपीटी डीवी एम एम एक इसे सब्मीट कर देंगे नेक्स्ट पर ग्लीक करेंगे इधर आपने अपने सारी पर्सनल इंफोर्मेशन जो है वो प्रोवाइड कर देनी है उन्हें साम्मीट और नेक्स्ट कर देने आपके पास जो है चलान फॉर्म जो है वो शो हो जाएगा फर्स्ट ने मीडल ने लास्ट ने चलान फॉर्म नाशनलिटी पाकिस्टान सिन नंबर या बेवाउं चूज परेंगे अपना जंडर, डेड़ बर्थ, कास्ट लिख देंगे, आप अपनी, फादर ने, फादर का उक्यूपेशन, सामीट और नेक्स्ट कारना, इधर आप अपना ड्रेस बताएंगे, फून नमबर, सीटी, इन केस ओफ एमर्जन्सी यूनिवर्स्टी जिसके साथ कॉंटेक्ट करेंगे, उसका नहीं बताना है, अपने, रिलेशन्शिप, और उनका फून, इधर आपने अपना नेम लिखना है, इधर आपने अपनी मेट्रक की और इंटरमीडियर्ट की जो है वो एजुकेशनल इंफॉर्मेशन जो है वो अप्लोड करनी है, उटेंड मार्क्स, टोडल नमबर, पासिंग इयर, कोलीज आ स्कूल का नेम, बोर्ड, इसके बाद इंटरमीडियर्ट की आप देंगे, अगर आपका रिजल्ट वेटिंग है तो आप पार्ट वान की इंफॉर्मेशन जो है वो इंटर करेंगे, ठीक है, अगर आप सब्मिट और नेक्स्ट करेंगे, इदर अगेन अपना नेम, अपने फादर का नेम, और नेक्स्ट, इसके बाद सब्मिट अप्लिकेशन कर देंगे, आप्लिकेशन सब्मिट करने के बाद आपने फी चलान जो है वो अपना प्रिंट कर लेने, यह आपको ट्वंटी फाइव हंडड का जो है वो फी वोचर आजेगा ठीक है, वो आपने पे आउट करने के बाद जो है, इधर अपलोड फी चलान पर उसका प्रूब जो है वो अफलोड कर देने, पिक जो है लेकर चलान की जो आपने पे आउट किया है, वो अपलोड दरते नहीं है अगर आपका मेरेट बान जाएगा तो डाउनलोड ओफर लेटर में जाके आपका जो ओफर लेटर है अगर आपको ड्मिशन ओफर कर दी है रिफा यूनिवस्टी ने वो डाउनलोड कर लेने आप थैंक्स वर वाचिं पर मोर अप्डेट किंदी शब्सक्राइब आर चनल